Maira का पिता एक शराबी था, इसीलिए मायरा का पिता हर रोज मायरा की माँ पर खूब ज़्यादा अत्याचार किया करता था। इसीलिए एक दिन मायरा की माँ घर छोड़कर हमेशा हमेशा के लिए चली जाती है, जिसके बाद मायरा का पिता सोचता है, मायरा की माँ तो घर छोड़ के चली गई है, अब घर का देखभाल कौन करेगा और मायरा अभी छोटी है और उसे कौन संभालेगा। मायरा को मैं तो नहीं संभाल पाऊंगा, मैं तो हर रोज़ शराब पीता हूँ और मैं हमेशा शराब के नशे में रहता हूँ। क्यों ना मैं एक औरत को लेके आता हूँ जो मायरा की हमेशा देखभाल करेगी और उसे माँ की तरह प्यार करेगी। ये सोचकर रुद्रा मरीना नाम की एक लड़की को अपने घर लेकर आता है और वो उससे कहता है, सुनो मरीना, मेरी बेटी मायरा अभी छोटी है और तुम्हें उसका देखभाल करना है, उसकी माँ नहीं है, उसकी माँ हमें छोड़कर हमेशा हमेशा के लिए जा चुकी है। ठीक है साहब, आप फिक्र मत कीजिए, मैं आपकी बेटी को अपनी सगी बेटी की तरह प्यार करूंगी और उसका हमेशा देखभाल करूंगी। इसके बाद रुद्रा वहाँ से चला जाता है। ये आदमी काफ़ी ज़्यादा अमीर है, मैं इसके घर में से चोरी करके भाग जाऊंगी। ये सोचकर वो चोरी करने की कोशिश करती है। फिर मायरा मरीना को देख लेती है और वो कहती है, मैं पापा को सब कुछ बताऊंगी, आप हमारे घर में चोरी कर रहे थे। इसके बाद मरीना मायरा को एक रेलवे ट्रैक पे लेके जाती है और वो उसे वहीं पे छोड़ देती है। जिसके बाद रुद्रा वहाँ पे आता है और वो अपनी बेटी मायरा को बचा लेता है।